अब महाराष्ट्र में भले ही बीजेपी को जोर का झटका लगा हो, लेकिन मध्य प्रदेश में बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया है। मध्य प्रदेश ने 29 की 29 सीटें मोदी की झोली में दी है। shivraj singh chauhan 8 लाख से ज्यादा रिकॉर्ड वोटों से विदिशा से जीते, जो उत्तर प्रदेश में ना हो सका, राजस्थान में नहीं हो सका, बिहार में नहीं हो सका, वो कारनामा मध्य प्रदेश में आखिर कैसे हो गया? हमारे साथ shivraj singh chouhan जुड़ गए हैं। बहुत बहुत स्वागत शिवराज जी आपका, बहुत बधाई आपको।
धन्यवाद आपको, धन्यवाद मैडम।
वाकई में मध्य प्रदेश ने तो कमाल कर दिया। और सबसे तो आप, सबसे पहले तो आपकी ये जो रिकॉर्ड जीत हुई है, 8 लाख से भी ज्यादा का अंतर, ये तो जबरदस्त है शिवराज जी।
जी, मैं तो विदिशा की जनता को भी प्रणाम करता हूं। अभूतपूर्व जनादेश मिला है, जनता का आशीर्वाद मिला है और जब तक मेरी सांस चलेगी जनता की हम सेवा करेंगे। जनता की सेवा ही भगवान की पूजा है। लेकिन मध्य प्रदेश में जो जबरदस्त समर्थन मिला है, मन में एक संकल्प था कि 2014 में हम जीते थे 27 सीटें, 2019 में हम जीते थे 28 सीटें, एक रह गई थी छिंदवाड़ा, तो मन में कसक थी कि छिंदवाड़ा भी जीतें और इस बार छिंदवाड़ा सहित 29 की 29 सीटें जीती है भारतीय जनता पार्टी ने। ये मोदी जी के प्रति विश्वास का प्रकटीकरण है, उनके नेतृत्व में विश्वास और विकास के काम और जन कल्याण के काम जो मोदी जी के नेतृत्व में हुए हैं, जनता ने उन प्रयासों को आशीर्वाद दिया है। मोदी जी पर और मोदी जी की गारंटी पर मध्य प्रदेश को पूरा भरोसा है। एमपी के दिल में मोदी, इसी भाव को प्रकट किया है।
शिवराज जी, आप आंध्र भी गए थे, तेलंगाना भी गए, वहां भी बीजेपी ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है।
मैं आप देखिए, ओवरऑल आज सही अर्थों में पैन इंडिया पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, सही अर्थों में अखिल भारतीय, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण सभी राज्यों में आज हमारी उपस्थिति है। आंध्र प्रदेश में 2019 में हमारे पास एक भी सीट नहीं थी और 1% से कम वोट हमको मिले थे। आज मुझे कहते हुए प्रसन्नता है कि हमको 3 सीटें मिली है और वोट प्रतिशत भी बढ़कर 11.28% हुआ है और टीडीपी और एनडीए के साथ मिलके तो क्लीन स्वीप किया है। आंध्र में एनडीए की सरकार बन रही है। तेलंगाना में अगर आप देखेंगे तो दुगनी सीटें हो गई, पहले 4 थी, 4 से 8 सीट और 19.65% जो वोट था वो बढ़कर अब हो गया 35.8%। अगर आप केरला में देखें 2019 में हमारे पास एक भी सीट नहीं थी, अब हमने खाता खोला है। न केवल खाता खोला है बल्कि वोटिंग परसेंट भी हमारा बढ़कर, वोट परसेंट भी हमारा बढ़कर 16.68% हो गया है। तमिलनाडु में भले ही हम एक भी सीट ना जीते हों, लेकिन 2019 के मुकाबले हमने वोट परसेंट जो लगभग 8 परसेंट बढ़ाया, इस बार वोट परसेंट हमारा 11.24 परसेंट। तो पूरे दक्षिण भारत में हमारी बहुत प्रभावशाली उपस्थिति है। मैं उड़ीसा भी गया था, उड़ीसा में तो बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया है, 21 में से 20 सीटें और शानदार बहुमत से हमने सरकार बनाई है। उड़ीसा में भारतीय जनता पार्टी का वोट प्रतिशत बढ़कर 44.34 परसेंट हो गया है। तो चारों तरफ आज भारतीय जनता पार्टी प्रभावी ढंग से दिखाई देती है, जनता का समर्थन प्राप्त करते हुए।
हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जिन राज्यों का आपने नाम गिनाया, वाकई में वहां पर बीजेपी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, लेकिन कुछ राज्य ऐसे भी रहे शिवराज जी जहां बीजेपी अच्छा नहीं कर पाई, जैसे उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, आशातीत सफलता नहीं मिली। इसके पीछे क्या कारण आप मान रहे हैं?
देखिए, लोकतंत्र है, ये कहीं सीटें बढ़ी हैं तो कहीं सीटें थोड़ी घटती भी है, लेकिन आप ओवरऑल देखिए, आज भारतीय जनता पार्टी को लगातार तीसरी बार एनडीए को 300 के आसपास सीटें की, ये चमत्कार नहीं है। भारत की राजनीति में पूर्व इतिहास देखें कब कब ये हुआ है। आज भारतीय जनता पार्टी को 241 सीट मिली है और एनडीए को शानदार बहुमत मिला है। लगातार तीसरी बार बहुमत अपने आप ये बयां करता है कि देश का विश्वास श्रीमान नरेंद्र मोदी जी में में है, और केवल विश्वास नहीं, श्रद्धा और भक्ति का भाव है, और इसलिए हम इतनी सीटें प्राप्त कर पाए तीसरी बार। अब कांग्रेस पहले बताए 2004 में कितनी सीटें मिली थी कांग्रेस को? 145 सीट मिली थी कांग्रेस को केवल, और 145 सीट लेके भी कांग्रेस ने सरकार बनाई थी 26 परसेंट वोट लेके। हमारा तो वोटिंग परसेंट आप देखिए, बीजेपी का ओवरऑल 36.60 परसेंट वोट हमको मिले हैं, तो हमें मिलने वाला समर्थन जबरदस्त है।
सर, लेकिन कांग्रेस पार्टी तो 99 सीट लाकर भी ये कह रही है कि हमने आ, मोदी को हरा दिया। आप क्या कहेंगे इस पर?
अब अगर कई बार किसी को चिंदी मिल जाए तो वो बजाज बन जाता है। मैंने कहा सीटों का घटबड़ कई बार होता रहता है, लेकिन कांग्रेस क्यों खुश हो रही है 99 सीटों में? भारतीय जनता पार्टी ने तो आप पहले भी देखेंगे, जब कांग्रेस ने सरकार बनाई तब अलग-अलग सीटें प्राप्त की थी। मैंने 145 का बताया था, भारतीय जनता पार्टी को 138 सीट मिली थी 2004 में। कांग्रेस ने तो तीन-तीन बार आप देखें 1991 में 232 सीटें प्राप्त करके नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री बने थे। आप 2009 में देखें तो 206 सीटें ही तो मिली थी कांग्रेस को, और प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह बन गए थे। हमारी तो एनडीए के साथ मिलके एनडीए, एनडीए का पूर्ण बहुमत है, शानदार बहुमत है, तो किसी को खुश होने का कोई कारण नहीं है। <laughs> सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस मंत्र के साथ मोदी जी फिर प्रधानमंत्री बन रहे हैं और विकसित भारत के निर्माण के संकल्प को हम उन्हीं के नेतृत्व में पूरा करेंगे। पूरे देश में आज आनंद है इस बात का कि तीसरी बार लगातार फिर मोदी जी प्रधानमंत्री होंगे।
आ, सर, आप बीजेपी की इस हैट्रिक के पीछे सबसे बड़ा फैक्टर किसे मान रहे हैं?
तो मोदी जी की गारंटी, मोदी जी के प्रति श्रद्धा, विश्वास, विकसित भारत का निर्माण होते हुए लोग देखना चाहते हैं और लोगों को पता है कि ये ताकत अगर, ये क्षमता अगर किसी लीडर में है तो वह है श्री नरेंद्र मोदी जी।
लेकिन सर, ये भी तो है कि इस बार नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू, इन दो सहयोगियों की बहुत बड़ी भूमिका रहने जा रही है सरकार में, और इसलिए विपक्षी इनके ऊपर डोरे भी डाल रहे हैं।
नहीं, ये तो हमारे एनडीए पार्टनर्स हैं और इनके नेता भी नरेंद्र मोदी जी हैं और मोदी जी में पूरे एनडीए का विश्वास है। अब डोरा डालने वाले कोई कोई बिल्ली के भाग से छीका थोड़ी टूटने वाला है। ये तो मुंगी मुंगेरी लाल के हसीन सपने या दिन में सपने देख रहे हैं, ऐसे सपने कभी पूरे थोड़ी होते हैं। पूरा एनडीए एकजुट है मोदी जी की लीडरशिप में।
अच्छा सर, अभी अभी मुंबई से खबर आई, आपने भी ये खबर देखी होगी, फडणवीस ने महाराष्ट्र में बीजेपी की खराब परफॉर्मेंस के लिए खुद को जिम्मेदार ठहराया और उन्होंने इस्तीफे की पेशकश भी की। आप महाराष्ट्र भी गए थे, ऐसे नतीजों के पीछे आखिर वजह क्या है और जो वो इस्तीफा दे रहे हैं इसके पीछे भी आप क्या वजह मानते हैं?
नहीं, उन्होंने क्या कहा है मैडम?
मैं आपको बताती हूँ, देवेंद्र फडणवीस ने ये कहा कि मेरे मेरी लीडरशिप में महाराष्ट्र का चुनाव लड़ा गया और अच्छा परफॉर्म हम नहीं कर पाए, इसलिए मैं अब संगठन में रहकर काम करना चाहता हूं, कमियों को दूर करना चाहता हूं, मुझे उप मुख्यमंत्री पद से मुक्त करें।
उन्होंने क्या कहा है मैडम? मैंने सुना, मैं उन्होंने क्या कहा है एकदम मैं क्या कह सकता हूं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में सामूहिक नेतृत्व होता है। ना विजय का श्रेय एक व्यक्ति को मिलता, ना पराजय का कोई एक व्यक्ति जिम्मेदार होता। अच्छे और बुरा परफॉर्मेंस होता है तो सामूहिक होता है।
सर, आपका अपना आकलन क्या है, महाराष्ट्र में कहाँ कमी हुई, क्या वजह हो सकती है इस प्रदर्शन के पीछे?
मैडम, कई बार कई बार सीटें कम और ज़्यादा लोकतंत्र में होती है। कई जगह हम बढ़े हैं, हमने कई राज्यों में क्लीन स्वीप किया, मध्य प्रदेश में क्लीन स्वीप, हिमाचल में क्लीन स्वीप, उत्तराखंड में क्लीन स्वीप, दिल्ली में क्लीन स्वीप, गुजरात में लगभग क्लीन स्वीप, केवल एक सीट हमारे हैं, छत्तीसगढ़ में क्लीन स्वीप।
तो कई राज्यों में हमने, आसाम में लगभग क्लीन स्वीप हमने किया है, तो कहीं कहीं थोड़ी बहुत सीटें कम हो जाती है, पार्टी विश्लेषण करेगी।
अच्छा सर, एक और सवाल जो है वो विरोधी खेमा बहुत उठा रहा है। वो ये कह रहा है कि अब तक मोदी जी जो हैं वो प्रचंड बहुमत वाली सरकार चलाते रहे हैं। ये पहली बार ऐसा है कि जब बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी उस तरीके से नहीं बनकर आई, प्रचंड बहुमत के साथ नहीं आई, सहयोगियों के साथ मिलकर गठबंधन वाली सरकार चलाने जा रही है। इस बार चुनौती देखिएगा कुछ अलग होने जा रही है।
बहुमत की सरकार, एनडीए को शानदार बहुमत प्राप्त है और मोदी जी के नेतृत्व में सबका विश्वास है। मजबूत सरकार, दमदार फैसले लेने वाली, बड़े और कठोर कदम देश के हित में उठाने वाली ये सरकार होगी। मोदी जी तो अनंत क्षमताओं के भंडार हैं और पांच साल अब उनके नेतृत्व में विकसित भारत का संकल्प भारत पांच साल में पूरा होते हुए देखेगा।
अच्छा सर, आप दिल्ली आ रहे हैं और दिल्ली में चर्चा बहुत गर्म है कि shivraj singh chouhan अब दिल्ली आएंगे, बहुत पावरफुल मंत्रालय मिलेगा।
मैं इसके बारे में कुछ नहीं सोचता, मैं सांसद हूं ये पक्का है। देखिए, हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं, किसी पद के लिए नहीं, हम अपने देश के लिए, जनता की सेवा के लिए भारतीय जनता पार्टी में काम करते हैं। भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पुनर्निर्माण का मिशन है और इस मिशन के हम सिपाही। तो हमारा मिशन जो काम हमको सौंप देता है उस काम को पूरी प्रामाणिकता, पूरी क्षमता झोंक के करने की कोशिश करते हैं। मैं भी अपनी संपूर्ण क्षमता झोंक के काम करूंगा। प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया है कि 25 साल के लिए विकसित भारत के निर्माण के लिए अपने आप को समर्पित करें। तो मैं 25 साल का तो नहीं कहता क्योंकि इतनी लंबी शायद मेरी आयु नहीं होगी, लेकिन जब तक मैं जीऊंगा अपने देश के लिए पार्टी के माध्यम से काम करता रहूंगा। अभी मैं सांसद हूं, सांसद के रूप में काम करूंगा। कई बार मैडम ये होता है कि व्यक्ति जो होता है वो काम ठीक से नहीं करता और जो नहीं होता वो बनना चाहता है, तो उस चक्कर में जो है वो काम भी ठीक से नहीं होता। मैं अब सांसद हूं, इसलिए सांसद की भूमिका का निर्वाह ठीक से करूंगा और विकसित भारत के निर्माण के लिए विकसित विदिशा संसदीय क्षेत्र बनाने का प्रयास करूंगा।
शिवराज जी, आप 25 नहीं 50 साल और जिए, खूब हेल्दी जिए, हम तो यही शुभकामनाएं आपको देते हैं। और एक बार फिर से जीत की बहुत सारी बधाई आपको, ये प्रचंड जीत आपको मिली। बहुत शुक्रिया IndiaTV को समय देने के लिए।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत धन्यवाद।